इसलों ने अभी इस गगन यान के जरीए इंसान को अंत्रिक्ष ले जाके वापिस प्रिथवी पे लाने के लिए उसका में पेराशूट सिस्टम टेस्ट किया गगन यान को प्रिथवी में नीचे आते समय धीरे करने के लिए कुल 10 पेराशूट्स यूज होंगे ऐसे ही बाकी दूसरे छोटे पेराशूट्स का भी टेस्ट फरवरी 2023 तक होगा और इसरो 2024 से पहले या उसकी शुरुआत तक गगन यान के बाकी दूसरे सभी सेफटी प्रोटोकोल्स टेस्ट करके गगन यान 1 यानि पहली बिना यात्री वाली उडान भरना चाहता है इसी सफलता के बाद तीन भारतियों को इसमें अंतरक्ष भीजा जाएगा